ओम नमः शिवाय। यूँ तो आपको इंटरनेट पे बहुत सारे मंत्र मिल जाएंगे पती वशीकरण के, लेकिन जो मैं अपने चैनल पे दूंगा वो सिद्ध मंत्र होंगे। आपसे पहले न जाने कितने लोगों ने इनको ट्राई किया होगा और जब उसका असर दिखता है तो मैं अपने चैनल में इन मंत्रों को लेता हूँ। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से पति को अपने वश में करें। अगर किसी भी तरह का मनमुटाव हो, घर में कलेश रहता हो और छोटी-छोटी बातें जो है झगड़ों में बदल जाती हों, तो इस यंत्र को बनाकर आप अपनी पारिवारिक जीवन को सफल बना सकते हैं। अक्सर मेरे पास शिकायतें आती हैं कि पति जो है अपनी माँ की ज़्यादा मानते हैं और जो उनकी पत्नी होती है उनकी बिल्कुल बात नहीं सुनते। ऐसे में झगड़े होना लाजमी है। अगर आपके साथ भी ऐसा ही कुछ होता है तो इस प्रयोग को ज़रूर कीजिएगा। अक्सर मेरे पास शिकायतें आती हैं कि पति बाहर जो है रिलेशंस बना रहे हैं, तो ऐसे में भी ये जो तंत्र मैं आपको आज दूंगा ये बहुत काम करेगा। ये आपको ग्यारह दिनों तक करना है। ग्यारह दिनों के बाद या फिर ग्यारह दिनों के भीतर भीतर जो आपके पति हैं वो आपके नाम की माला जपते हुए दिखेंगे। आपने एक बार कोई चीज़ कह दी और वो ना करे, ये तो हो ही नहीं सकता। तो अपने पति को अपने बिल्कुल उंगलियों पर या चुटकियों पर नचाने के लिए इस तंत्र का प्रयोग करें। ये मैं उन महिलाओं के लिए दे रहा हूँ जो कि ज़िंदगी से दुखी हो गई हैं, जिन्हें आशा की कोई किरण नहीं दिख रही, वो इस प्रयोग को कीजिए और मुझे बताइए कि कितनी जल्दी इसने काम किया। किसी का घर बच जाए, इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या हो सकती है। अगर दो अगरबत्ती लगाने से घर में सुख शांति हो जाती है तो वो दो अगरबत्तियाँ लगा लेनी चाहिए। तो ये छोटा सा तंत्र कीजिए और मैं आशा करता हूँ कि ये आपके लिए ज़रूर काम करेगा। आपको क्या करना है कि ये जो यंत्र मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, इसकी बाती बनानी है। बाती बनाकर चमेली के तेल में इसको जलाना है। ये दिया आपको रोज़ रात के बारह बजे जलाना है चमेली के तेल में। आप अपने घर में कहीं पर भी जला सकते हो। इसको जलाइए आप ग्यारह दिनों तक, और ग्यारह दिनों के भीतर भीतर जो आपके पति हैं, अगर वो आपके नाम की माला ना जपने लगे तो मैं अपना नाम बदल दूंगा। ये कीजिए और ये इतना कारगर है कि लाखों लोग इससे लाभ उठा चुके हैं। अगर किसी तरह की भी दिक्कत या परेशानी आए इसको समझने में तो मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस, और इसको एकांत में कीजिएगा, अपने पति के सामने ना करें। और अगर आप किसी को बताते हो तो ये चीज़ें काम नहीं करेंगी, ये अकेले में करनी होती है, किसी को ना बताएं और इस प्रयोग को अकेले में करें। धन्यवाद।